हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको Cut Sleeve Kameez की कटिंग बताऊंगा कि किस तरीके से आप उसको बहुत आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों ये इतना इजी तरीका है कि आप अगर एक बार देखेंगे इस वीडियो को तो बहुत आसानी से अपने घर में Cut Sleeve Kameez Cutting करना सीख जाएंगे। इसमें करना क्या होगा तो उससे पहले हम आपको नाप बता देते हैं। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो लंबाई है इसकी है थर्टी सेवन इंच की लेंथ है, चेस्ट है उन्नीस इंच, कमर सोलह इंच, हिप बीस इंच। ये तीनों नाप दोस्तों तैयार नाप हैं, कमीज़ के नाप हमने लिए हैं, ठीक है। ये हमारा तैयार नाप होगा। नेक फ्रंट नेक साढ़े छः, बैक नेक पाँच इंच, तीरा साढ़े बारह इंच। अब दोस्तों इसमें मैं आपको कटिंग करने का तरीका बताऊंगा और मैंने इसके लिए दो मीटर कपड़ा लिया है और ये कम अर्ज वाला कपड़ा है, ठीक है, क्योंकि बाजू है नहीं इसलिए हमने कम अर्ज वाला कपड़ा लिया है। पैंतीस इंच का इसका पन्ना है। अब दोस्तों ये देखिए डबल में हमारा कपड़ा है तो हम इसको क्या करेंगे, Kameez Cutting करने के लिए इसको हम सिंपल दोस्तों डबल में आप चाहें तो कर सकते हैं इसे टाइम बचाने के लिए, लेकिन मैं आपको सिंगल की ही राय दूंगा। तो मैं इसे इस तरीके से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर इस साइड में दोस्तों हिप हमारी बीस इंच है और बीस इंच का ही हम घेरा रखेंगे। तो बीस इंच का आधा हो गया दस, उसमें दो इंच एक्स्ट्रा करके बारह पे निशान लगाएंगे। इसी तरीके से हम बारह इंच का एक निशान यहाँ पर लगाएंगे। दोनों निशान लगाने के बाद हम इसको ऐसे पकड़ेंगे और इस तरीके से दोस्तों काउंटर पे रख देंगे। अब दोस्तों रखने के बाद हमारा कपड़ा तो सेट हो चुका, इसमें जो भी आड़ा तिरछा कपड़ा होगा ये ऑटोमेटिक दोस्तों निकल जाएगा। तो ये तरीका आप हमेशा यूज़ करा करो। आप मेरी जितनी भी कटिंग देखोगे कपड़े में मैं इसी तरीके से दोस्तों यूज़ करता हूँ, ठीक है। इससे क्या होता है, जो भी आड़ा तिरछा कपड़ा होता है ये अपने आप निकल जाएगा और बढ़िया तरीके से दोस्तों आपकी कमीज़ यहाँ पे कटिंग हो जाएगी। तो देखिए मैंने हल्के हल्के यहाँ पे प्रेस भी लगा रहा हूँ जिससे कि क्रीज अच्छी तरीके से बन जाए। तो ये देखिए दोस्तों मैंने प्रेस यहाँ पे लगा ली। अब मैं पर्ची को यहाँ पे रख के आपको कटिंग बताता रहूँगा। उससे पहले आप यहाँ पर आ जाए नीचे की तरफ, यहाँ पर एक निशान लगाऊंगा, एक निशान और लगाएंगे जिससे जो भी आड़ा तिरछा कपड़ा होगा वो निकल जाएगा। ये दोस्तों निशान है तुरपाई के फोल्ड के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लंबाई थर्टी सेवन है तो हमें यहाँ पर साढ़े सैंतीस का इस तरीके से लेंथ लेनी है, ऊपर तक जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों निशान हम लगा देंगे। अब दोस्तों Cut Sleeve Kameez है हमारी यहाँ पर, तो उन्नीस इंच की बस्ट में हम यहाँ पे जो लेंथ लेंगे वो लेंगे दोस्तों सेवन इंच, ठीक है। उसके बाद कमर का निशान आएगा साढ़े चौदह इंच में, हिप का आएगा साढ़े इक्कीस इंच में। इन तीनों चारों निशानों को हम अपने सीधे फुट्टे की मदद से सीधा करेंगे, देखिए ऐसे करके। अब दोस्तों देखिए जो हमारी सेवन इंच की लेंथ पे हमारी आएगी बस्ट, तो यहाँ पे देखिए चेस्ट का निशान जो है, बस्ट चेस्ट को ही कहते हैं। चेस्ट यहाँ पे उन्नीस इंच है, उसका हाफ उन्नीस का हाफ होगा आपका साढ़े नौ। कमर सोलह इंच है, उसके नीचे आप आ जाएं सोलह का आधा आठ इंच। हिप दोस्तों हमारी बीस इंच है, बीस का आधा दस, आपको इस तरीके से निशान लगा लेना है। फिर यहाँ पर हम अपनी सेफ पट्टी की मदद से इसको ऐसे रख के दोस्तों सिलाई लगा, वो निशान लगाएंगे।
अब दोस्तों निशान लगाने के बाद यहाँ पे सीधे फुट्टे की मदद से हिप वाला और घेरे वाला जो निशान होगा, घेरा भी हमारा दोस्तों बीस था तो हम यहाँ पर दस ही रख देंगे। और नीचे आपको हिप के निशान से नीचे वाले निशान को इस तरीके से मिलाना है और ऐसे निशान लगा लेना है। अब यहाँ पे जितना आप मार्जिन देना चाहते हो उसको भी इस तरीके से निशान लगा लीजिए। तो ये तो हो गया दोस्तों आपका टोटल निशान। अब यहाँ पे हम रखेंगे अपना फ्रंट। तो दोस्तों यहाँ पे हम अपना फ्रंट रख देंगे। मैं यहाँ पे पौने छः रख रहा हूँ, वैसे इस साइज़ में हम छः इंच रखते हैं, इस चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखें। दोस्तों तीरा है हमारा साढ़े बारह, इसमें से माइनस कर देंगे दो इंच, तो यहाँ पे हमारा बचेगा साढ़े दस। तो यहाँ पर हमें तीरा रखना है दोस्तों सवा पाँच इंच। और आपका Cut Sleeve Kameez के अंदर आप चाहें तो हल्का सा तीरा बढ़ा भी सकते हो, इससे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे हमने सवा पाँच की जगह हम यहाँ पे साढ़े पाँच कर लेते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसका गले का ब्रॉड हम यहाँ पर रख लेंगे पौने तीन। यहाँ पे हमारा इंच डाउन करते हैं, किस तरीके से करेंगे देखिए, ऐसे तिरछा करेंगे और यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब इसको नीचे वाले निशान पे मिलाकर इसको ऐसे निशान उठाएंगे। अब यहाँ पर ही आपको एक चीज़ समझनी है, क्योंकि यहाँ पे अगर गड़बड़ कर देंगे तो Cut Sleeve Kameez ख़राब हो सकती है, उसको अच्छी तरह समझ लें। इसको जो निशान लगा रहा हूँ दोस्तों, ये हमारा फ्रंट का निशान। अब मैं करूँगा देखिए इसे कटिंग, सीधी कटिंग, फिर करेंगे हम इसे डाउन में। अब दोस्तों हमें इस निशान पे इसे कटिंग नहीं करना, हमें इसे थोड़ा इस तरीके से एक्स्ट्रा कटिंग करना है, जैसे कि हम बैक पल्ले को कटिंग करते हों, क्योंकि Cut Sleeve Kameez में कभी भी फ्रंट के गड्ढे को नहीं काटते हैं। इस चीज़ का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। हमें इस तरीके से जो है कटिंग कर लेनी होगी, तो ये हमारा इस तरीके से दिखेगा। अब आपने अगर यहाँ से जो है फ्रंट को कटिंग कर लिया होगा, ये दोस्तों ये वाला जो हिस्सा होगा यहाँ पे काट होगी, तो दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे ना साइड से स्किन दिखती है जो कि बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है, इसलिए हम यहाँ पर बैक वाले पल्ले के हिसाब से हम कटिंग करते हैं। और जो हमारा फ्रंट वाला हिस्सा कटेगा सेम हमारा बैक भी उसी तरीके से कटेगा। बस एक चीज़ का इसमें ध्यान रखें, रेडीमेड कमीज़ आप कभी भी खरीदोगे तो उसमें एक चीज़ चेक करना, आगे का पल्ला और पीछे का पल्ले का जो आर्मोल होता है वो बिल्कुल सेम होगा Cut Sleeve Kameez का, कभी भी नोट कर लेना। ये इसलिए होता है कि स्किन नज़र ना आए। अब देखिए यहाँ पर इसको कटिंग करने के बाद जितना मार्जिन आप देना चाहते हो साइज़ में, उस तरीके से नीचे तक इसे कर लेंगे हम कटिंग। ये देखिए मैंने यहाँ कटिंग कर ली, नीचे से भी कटिंग करके इसको कर लेंगे बराबर। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर एक पल्ला मैंने कटिंग करके दिखा दिया, इसके अंदर बाजू तो है नहीं आपकी, बिल्कुल सेम उसी तरीके से कपड़े को बिछाना है, बारह इंच करके प्रेस लगानी है और सेम इसी के बराबर दोस्तों आपको कर लेना कटिंग, बिल्कुल भी चेंजेस नहीं करनी। और जहाँ जहाँ हमारी कट की ज़रूरत है, जैसे गले की ब्रॉड की, चेस्ट की, कमर की लेंथ का, हिप की लेंथ का और घेरे का, हर जगह पे आपने कटर लगा लें तो यहाँ पे आपकी Kameez Cutting हो जाएगी। और दोस्तों बिल्कुल इसी तरीके का हमारा दूसरा पल्ला बैक का भी कटिंग हो जाएगा। अब बनाना कैसे है वो चीज़ आपको मैं बता देता हूँ। नॉर्मल कमीज़ आप जैसे बनाते हो बिल्कुल सेम वैसे ही बनेगी। सबसे पहले आपको फ्रंट का गला बनाना है, फिर बैक का गला। बैक का गला बनाने के बाद जब आप कंधी को जोड़ के ओवरलॉक करते हो और बैक गला फिनिश कर लेते हो। उसके बाद दोस्तों जब हम इसे ओपन करेंगे, ठीक है, ओपन करने के बाद ये जो आर्मोल वाला हिस्सा है इसके अंदर आपको पाइपिंग लगानी है या पट्टी लगानी है, इसके ऊपर हमने स्पेशल एक वीडियो बनाई है कि Cut Sleeve Kameez के अंदर पाइपिंग या पट्टी कैसे लगाएं, उस वीडियो को आप देख लेना, समझ में आ जाएगा। तो आप पहले से पहले उसको पाइपिंग लगा लें या पट्टी लगा लें। जब आप उसको फिनिश कर लोगे तो यहाँ पे आपका पूरा ऊपर का हिस्सा तैयार हो जाएगा। फिर दोस्तों सिंपल आपको फिटिंग की सिलाई लगानी है और नीचे अपने चाक और घेरे को फोल्ड कर लेना है। यहाँ पे आपकी Cut Sleeve Kameez जो है पूरी तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप Cut Sleeve Kameez को कटिंग करके बहुत आसानी से बना सकते हो। फिर भी दोस्तों अगर आप हमसे सीखना चाहते हो तो स्क्रीन पे एक नंबर आपको नज़र आता होगा जो टेलीग्राम का नंबर है, आप उससे दोस्तों मैसेज करके टेलीग्राम पे हमसे सारी जानकारी ले सकते हैं जो हम अपनी सूट क्लासेस में आपको सिखाएंगे। उसके अंदर जो आपको सबसे अच्छी फैसिलिटी मिलेगी वो फैसिलिटी है कि आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है आपकी सिलाई के उसमें। तो दोस्तों उसका जो चार्ज है वो दो हज़ार रुपये है दो महीने के लिए। Thank you for watching.